टीवी सीरियल अनुपमा की कहानी बदल गई है। शो में लीप आ गया है और अनुपमा अभी भी शाह हाउस की ज़िम्मेदारी निभा रही है। दूसरी तरफ़ अनुपमा से अनुज और आद्या दूर हैं और वह दोनों का इंतज़ार कर रही है। बीते एपिसोड में अनुपमा की मुलाकात प्रेम से हुई थी और वह प्रेम से उनके नाम का प्रसाद द्वारका में चढ़ाने के लिए बोलती है। इतना ही नहीं, द्वारका में प्रेम आद्या से टकरा जाता है और आद्या प्रेम की जान बचाती है। अब लेटेस्ट एपिसोड में डॉली का डर सामने आएगा। वो आद्या की मौत की दुआ करेगी और अनुपमा आद्या के साथ रहने की प्लानिंग करेगी। टीवी सीरियल अनुपमा में दिखाया जाएगा कि आद्या प्रेम की जान बचाती है और उसे दो चार सुना भी देती है। वह उसके दोस्तों को भी सुनाती है। दूसरी तरफ़ अनुपमा के घर में डॉली आद्या के मरने की दुआ करती है और बार बार बोलती है, मैंने कुछ गलत नहीं किया। तब अनुपमा डॉली को शांत करवाती है। तभी अनुपमा को पुलिस से पता चलता है कि उसकी बेटी ज़िंदा है और वह गुजरात में है। वह अनुपमा को एक लड़की का वीडियो दिखाते हैं जो आद्या नहीं होती है। तभी डॉली अनुपमा को बोल देती है कि हो सकता है कि आद्या मर गई हो। ये सुनते ही अनुपमा का गुस्सा निकल जाता है और फिर अनुपमा द्वारका जाने का फैसला ले लेती है। शो में आगे दिखाया जाएगा कि आद्या पुलिस को देखकर घबरा जाती है, लेकिन फिर वह शांत हो जाती है। अनुपमा को भी तोशु काम पर ध्यान देने के लिए कहता है और फिर उसके हाथ में वो पर्ची लगती है जो अनुपमा ने प्रेम को प्रसाद चढ़ाने के लिए दी थी। इन सब के बीच बच्चे आद्या की बात करते हैं और ईशानी मानती है कि आद्या के आते ही वह ही अनुपमा के करीबी होगी। अगले दिन अंश अनुपमा को एक आश्रम का नंबर देता है, जहाँ वह द्वारिका में रहने वाली है। यह वही आश्रम है जहाँ आद्या रहती है और अनुपमा इस आश्रम में फ़ोन करके बुकिंग की बात करती है। अब आद्या और अनुपमा का मिलन कैसे होगा, ये जानने के लिए देखते रहिए ABV एंटरटेनमेंट।